आज का ये वीडियो प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना से संबंधित होगा, जिसमें मैं आप लोगों को बताऊंगा जो प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के लिए जो दसवीं किस्त जारी की जाएगी, जिसका डेट जो है मैं अपने पिछले वीडियो में जो है आप लोगों को बता चुका हूं और लाइव जो है निकाल के दिखा चुका हूं जो प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की जो दसवीं किस्त है वो किस तारीख को जो है जारी की जाएगी। तो दोस्तों, अगर आपने वो वीडियो नहीं दिखा देखा है तो उस वीडियो को ज़रूर देखें और इस वीडियो पर भी जो है आपको यहाँ पर डेट शो हो रहा होगा जो प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की जो दसवीं किस्त है वो कब जारी की जाएगी। तो दोस्तों, इसी के बीच जो है एक ब्रेकिंग न्यूज आई है जिसमें ये बताया जा रहा है जो प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के लिए जो दसवीं किस्त जारी की जाने वाली है उसके लिए जो लिस्ट है यानी कि जो लाभार्थी सूची है, जिन लोगों को जो प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की जो दसवीं किस्त दी जाने वाली है उस लिस्ट को जो है फिर से अपडेट कर दिया गया है और अब जो है सिर्फ उन्हीं लोगों का नाम जो है उस लिस्ट में शो कर रहा है जिन लोगों को जो है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत जो है दसवीं किस्त दी जाएगी। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को लाइव जो है लिस्ट को निकाल के दिखाऊंगा किस प्रकार से जो है आप अपने मोबाइल से ही लिस्ट को निकाल सकते हैं और अपना नाम को भी चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों, चलिए हम लोग आ जाते हैं प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो दोस्तों, उससे पहले आप सभी से अनुरोध है, अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि इस चैनल पर प्रधानमंत्री आवास योजना और प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना से संबंधित वीडियोस अपलोड होती रहती है, तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो इसके लिए प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की वेबसाइट पर आपको आ जाना होगा। इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां पर क्लिक करके जो है आप डायरेक्ट इस लिंक इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर आने के बाद आपको स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे आ जाना होगा। नीचे आने के बाद जो है हमें लिस्ट को निकालना, दसवीं किस्त के लिए जो लिस्ट है उसे देखने के लिए हमें यहाँ पर जो है बेनिफिशियरी लिस्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो हमें इस पर क्लिक कर देना है। तो चलिए हम लोग इस पर क्लिक कर देते हैं। तो दोस्तों, इस पर जैसे हम लोग क्लिक करते हैं तो यहाँ पर कुछ स्टेप्स जो है आपके सामने ओपन हो जाते हैं, जिसमें सबसे पहले जो है आपको अपना स्टेट यानी कि आपके राज्य को सिलेक्ट करने के लिए कहा जाता है। तो चलिए हम अपना राज्य को सिलेक्ट कर लेते हैं। आपको यहाँ पर जो है अपना राज्य को सिलेक्ट करना होगा। दूसरे नंबर पर जो है आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करने के लिए कहा जाता है। तो चलिए हम लोग अपना डिस्ट्रिक्ट को यहाँ पर सिलेक्ट करते हैं। जिस भी डिस्ट्रिक्ट का यहाँ पर लिस्ट निकालना है आपको अपना उस डिस्ट्रिक्ट को यहाँ पर सिलेक्ट करना होगा। तीसरे नंबर पर आपको सब डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करना है। जो सब डिस्ट्रिक्ट होता है वो सेम आपका जो ब्लॉक होता है उसी को यहाँ पर सब डिस्ट्रिक्ट भी कहा जा रहा है। तो आपको अपना ब्लॉक को यहाँ पर सिलेक्ट करना है और फिर से जो है आपको एक बार आपके ब्लॉक को यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है।
ब्लॉक को सिलेक्ट करने के बाद आपके इस ब्लॉक के अंतर्गत जितने भी जो गांवों की सूची है, सभी गांवों की सूची आपको यहाँ पर शो होगा। तो इनमें से जो भी आपका गांव है, आपको अपने गांव को यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। तो चलिए हम लोग यहाँ पर सिलेक्ट कर लेते हैं। सिलेक्ट करने के बाद सिंपली आपको गेट रिपोर्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना होता है, जिससे लिस्ट जो है वो वो आपके सामने प्रस्तुत हो जाती है। तो दोस्तों यहाँ पर जैसे हम लोग जो है गेट रिपोर्ट के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो लिस्ट है वो आपके सामने ओपन हो चुकी है। यहाँ पर जितने भी लोगों की जो है सूची आपको दिखाई दे रही है, इनमें से सभी लोगों को जो है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत जो दसवीं किस्त है वो मिलने वाली है, जिसकी डेट की घोषणा भी कर दी गई है। तो दोस्तों यहाँ पर जो है आप स्क्रॉल डाउन करते हुए अपने नामों को चेक कर सकते हैं कि क्या आपका नाम इस लिस्ट में है या फिर नहीं है। नीचे और भी बहुत सारे पेजेस हैं, आपको वन टू थ्री पर क्लिक करके नेक्स्ट पेज में आप जा सकते हैं और अपने नाम को चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि जब भी कोई नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले। धन्यवाद।